Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम मिस्टर नॉल चैप्टर करेंगे। मिस्टर नॉल चैप्टर सॉमरसेट मॉघम ने लिखा है। इसमें जो नरेटर हैं उन्होंने अपनी जो उनकी शिप की जो यात्रा थी, जो उन्होंने ट्रैवल किया था फोर्टीन डेज़ का, यूएसए से लेकर जापान तक का, उसके एक्सपीरियंस के बारे में बताया है। उन्होंने इसमें बताया है कि किस तरह उन्होंने चौदह दिन तक एक मैक्स कैलेडा नाम के करैक्टर के साथ टाइम स्पेंड किया, जानने से पहले किस तरह उन्हें डिसलाइक किया और चैप्टर के लास्ट में उन्होंने अपने विचार कैसे बदले, उन्होंने उनके करैक्टर की फाइनेंस साइड देखी और अपने जो विचार थे वो बदल दिए। Once the narrator traveled by sea from USA to Japan, it is 14 day journey. He has to share his cabin with Max Kelada. Even before the narrator meet Max Kelada, he began to dislike him for his name. अब इसमें नरेटर ने कहा कि उनका जो ये 14 डेज़ की जर्नी थी यूएसए से जापान तक की, अब उन्हें अपना कैबिन शेयर करना था मैक्स कैलेडा के साथ। उन्हें जानने से पहले ही, उन्हें मिलने से पहले ही उन्होंने उनको डिसलाइक करना शुरू कर दिया था। हो सकता है उनके नाम से, उनके लगेज से उन्होंने उनके साथ जो उनका जो आ, उनकी मीटिंग थी उससे पहले ही उन्होंने डिसलाइक करना शुरू किया था। उस समय इनको उनके साथ कैबिन इसलिए शेयर करना था क्योंकि वो वार का समय था, युद्ध का समय था। उसके जो जब उस, उस समय में जो शिप शिप में जो काफ़ी भीड़ भाड़ वाली जगह थी, उनको जगह पाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था, इसलिए उन्हें किसी न किसी के साथ जो कैबिन था वो शेयर ही करना था। इसलिए उनको मैक्स कलेडा के साथ जो उनका जो कैबिन था वो शेयर करना पड़ा। अब दूसरी तरफ जो मैक्स कलेडा है वो शॉर्ट बॉडी के हैं, उनकी डार्क स्किन है और उनके लॉन्ग करली हेयर है। वो चैटी फेलो हैं, he was very talkative, काफ़ी बातें करते हैं, काफ़ी टॉक एक्टिव हैं। He could talk on any subject under the sky. अब अंडर द स्काई कोई भी जो सब्जेक्ट है, कोई भी जो चीज़ है जो एग्जिट करती है, उनके बारे में ऑलवेज रेडी रहते हैं बात करने में। अब वो कहते हैं कि उन्हें ना सब कुछ पता है, जो किसी को भी नहीं पता वो उन्हें पता है कि ऐसा कुछ नहीं है जो उन्हें नहीं पता। इसीलिए उनकी ये बातें सुन सुन के कि उन्हें सब कुछ पता है, उन्हें सब कुछ पता है, तो जो शिप के काफ़ी दूसरे लोग हैं और जो नरेटर हैं उन्हें मिस्टर नॉल की जो उपाधि दे देते हैं कि भाई ये तो मिस्टर नॉल है, इन्हें तो सब कुछ पता है। और वो कहते हैं कि he knew everything better than anyone. वो कहते हैं कि वो उन्हें किसी से भी ज़्यादा उन्हें सब कुछ पता है और किसी को ना पता हो हमें तो पता ही है। That was why the narrator called him Mister Know All.
अब जो कैलेडा है वो गुड मिक्सचर है, वो सबके साथ घुल मिल रहे हैं, वो सबके साथ अच्छी बातें करते हैं, गुड मिक्सचर है। कुछ ही दिनों में वहाँ के सारे लोग उनको जानना शुरू कर देते हैं। अब क्योंकि कैबिन एक ही है, इसलिए उन्हें काफ़ी टाइम मैक्स कैलेडा को और नरेटर को एक साथ स्पेंड करना होता है। तो एक दिन ना वो एक टेबल पर बैठे हैं। One day while the narrator and Mister Kelada are sitting at a table, Mister Ramsay comes there with his wife Mrs Ramsay. अब उन्हें एक, एक टेबल पर वो दोनों बैठे हैं और उनकी कंपनी देते हैं कौन, जो और दूसरे करेक्टर हैं, मिस्टर रामजे और मिसिज रामजे। अब वो भी शिप पर जो है वो ट्रैवल कर रहे हैं, उनका भी इतना ही टूर है, वो भी यूएसए से जापान की ओर जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं। अब पहले तो कई बातों पे जो डिस्कशन चल रही होती है, उनकी कन्वर्सेशन चल रही होती है, लेकिन among other topics the conversation turn on pearls. जैसे ही मिसिज रामजे और मिस्टर रामजे टेबल पर आकर उन्हें शेयर करते हैं, उनके साथ आकर बैठते हैं, कंपनी देते हैं, तो जो बातें होती है ना, कन्वर्सेशन होती है, वो बाकी जगह से हटकर टर्न हो जाती है किस पर, पर्ल्स पर। While talking about pearls, Mister Kelada boasted that no man knows more about pearls than he does. अब जो जब ये बातें चल रही है ना पर्ल्स के बारे में, तो मैक्स कलेडा कहते हैं कि मुझसे ज़्यादा अच्छा ना, उन्हें इस बात का मान है कि मुझसे ज़्यादा अच्छा पर्ल्स के बारे में कोई भी नहीं जानता, मुझे ज़्यादा पता है, मैं यही काम करता हूँ, मैं जापान इसी के लिए जा रहा हूँ, मुझे ना पर्ल्स के बारे में ज़्यादा जानकारी है। अब जो मिस्टर कैलेडा है कहते हैं कि the chain was Mrs Ramsay was wearing had true pearls of the finest quality. और वो कहते हैं कि जो मिसिज रामजे ने जो चेन वियर की हुई है ना, जो पहनी हुई है, वो फाइनेस्ट क्वालिटी की है। वो कह रहे हैं कि it's said that it could be somewhere around fifteen thousand dollar. और वो कह रहे हैं कि ये ना फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर के आसपास की है। अब जब ये बातें ना सारी मिस्टर रामजे सुनते हैं तो उन्हें बड़ी हैरानी होती है। वो तो कहते हैं नहीं, ये तो कोई फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर के आसपास की चेन ही है, ये तो जस्ट ना एटीन डॉलर की है। वो कहते हैं कि his wife had bought it at a department store for eighteen dollar. वो कहते हैं कि नहीं, आपको ये गलती लग रही है कि मेरी वाइफ ने ना ये चेन एक डिपार्टमेंट स्टोर से बाई की है जस्ट फिफ्टीन डॉलर में, ये कोई फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर की नहीं, जस्ट एटीन डॉलर में मेरी वाइफ ने इसे बाई किया है डिपार्टमेंट स्टोर में से। लेकिन जो मैक्स कलेडा है उन्हें ना सब कुछ पता है इन पर्ल्स के बारे में, इसलिए वो मान ही नहीं रहे। Mister Kelada was not at all prepare to accept this. वो इसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे कि ये नकली है। अब इस पे ना काफ़ी बहस होनी शुरू हो जाती है। तो he said that the chain was not real but the finest one he had ever seen. अब मैक्स कलेडा कह रहे हैं ये सिर्फ रियल ही नहीं है बल्कि इतनी रियल है, इतनी फाइनेस्ट है, क्वालिटी इतनी ट्रू है, इतने ट्रू पर्ल्स हैं कि मैंने इनके बारे में ना इतने रियल पर्ल्स हैं, इसके ये ऐसी कभी चेन देखी नहीं, इतनी रियल है।
At this Mr Ramsay said will you bet on it I will bet you a hundred dollar अब जो मिस्टर रामजे हैं, उन्हें ना पूरा विश्वास है कि ये चेन तो नकली है, क्योंकि मैंने इतने पैसे अपनी वाइफ को दिए ही नहीं। तो इतने दिए नहीं तो इन्होंने कैसे खरीद ली? तो उन्होंने कहा कि ये तो ना नकली है, इसलिए मैं इसके लिए आपके साथ बेट लगा सकता हूँ हंड्रेड डॉलर की। Now max कलेडा जो है उन्होंने बेट लगा ली। अब now Max Kelada was about to speak. अब जब उन्होंने हाथ में उस चेन को पकड़ा और हाथ में लेते ही उन्हें पता चल गया कि ये तो रियल है। और वो जैसे ही ये बोलने लगे ना कि ये रियल है, now Max Kelada was about to speak, जैसे ही बोलने लगे suddenly he caught sight of his Mrs Ramsay face. अब उन्होंने ना अचानक से मिसेज रामजे का फेस देख लिया। He at once understand that the chain was real which is given to her friend and unknown to her husband. अब जैसे ही उन्होंने ये चेन देखी और जैसे ही मिसेज रामजे का जो फेस देखा, उनकी अपीलिंग आइज़ को देखा, उनके चेहरे को देखा, तो वो एकदम से समझ गए कि ये चेन वैसे तो रियल ही है और इनकी, इनके किसी फ्रेंड ने इनको दी है और जो ना इनके हस्बैंड से बिल्कुल ही अननोन है, इनके हस्बैंड को नहीं पता कि ये चेन इनके किसी फ्रेंड ने दी है और ये रियल है। अब उन्होंने अपनी जो वाइफ है उन्होंने अपने हस्बैंड को बताया ही नहीं कि ये रियल है, क्योंकि उनके किसी दोस्त ने दिया और अननोन टू हर हस्बैंड, उनके हस्बैंड को पता नहीं है। अब उन्होंने ना उनकी लाइफ को, उनकी मैरिड लाइफ को स्पॉइल ना हो बचाने के लिए ना झूठ ही बोल दिया। He take out a hundred dollar note from his pocket and give it to Mister Ramsay saying I was mistaken, it is a very good imitation. अब उन्होंने क्या किया, मैक्स कलेडा ने एक लेडी की लाइफ को बचाने के लिए, मैरिड लाइफ को बचाने के लिए उन्होंने कहा कि ठीक है कि मुझसे गलती हुई है, ये एक गुड इमिटेशन है, अच्छी अच्छी नकल है। उन्होंने अपनी पॉकेट में से हंड्रेड डॉलर निकाल के ना मिस्टर रामजे को दे दिए। अब उन्हें तो पता था कि ये चेन असली है, लेकिन वो इसलिए नहीं बोले क्योंकि वो एक लाइफ लेडी की लाइफ को बचाना चाहते थे, उनकी मैरिड लाइफ को स्पॉइल होने से बचाना चाहते थे। अब next morning someone slips a letter into Mister Kelada cabin from under the door. He find it in it a hundred dollar note. अब अगले सुबह क्या हुआ, उनकी जो कैबिन के डोर में से नीचे से किसी ने एक लेटर दिया, उस लेटर में ना हंड्रेड डॉलर थे। अब ये जब ये सब कुछ चल रहा था ना, तो when narrator ask Max Kelada if the pearls were real. अब नरेटर ने ये सब देख लिया और नरेटर ने उनको कहा मैक्स क्लेडा को, क्या वो जो चेन थी, वो जो पर्ल्स थे वो रियल थे? तो उन्होंने कहा, मैक्स मैक्स क्लेडा ने कहा कि हाँ वो रियल थे। उन्होंने कहा If I had a pretty little wife, I should not let her spend a year in New York while I stayed at Japan. अब उन्होंने जो नरेटर को ये बात कही कि अगर उनकी कोई वाइफ होती तो वो उनको, अगर इतनी प्रेटी लिटिल वाइफ होती, इतनी अच्छी, तो उनको कभी भी अकेले ना जापान में नहीं छोड़ते, अपने साथ ही रखते। अब इस बात पर जो नरेटर है वो समझ जाते हैं कि इनकी लाइफ को, मैरिड लाइफ को बचाने के लिए ना मैक्स कलेडा ने झूठ बोल दिया। अब इस बात पर हम ना we see the finest side of his character, हम उनके करेक्टर की एक फाइनेस्ट साइड देखते हैं, वो कितने अच्छे हैं। Max Kaleda lost his bet because he did not want to lady to be ashamed and he want to save the married life of Mrs. Ramsay. अब उनकी फाइनेस्ट करेक्टर की जो साइड है फाइनेस्ट इसलिए है क्योंकि वो बेट तो हार जाते हैं, अपने आप को झूठा भी साबित कर लेते हैं, लेकिन एक लेडी को अशेम्ड होने से बचाते हैं और उनकी मैरिड लाइफ को बचा देते हैं। इससे जो नरेटर है उनके जो उनके बारे में विचार होते हैं वो बिल्कुल ही बदल जाते हैं। वो कहते हैं कि ये तो ना एक अच्छे करेक्टर वाले हैं, एक अच्छे फाइनेस्ट साइड है इनके करेक्टर की, जो मैं इनको पहले समझ रहा था ये ऐसे नहीं है, ये काफ़ी अच्छे हैं। इन्होंने एक लेडी की लाइफ को, मैरिड लाइफ को बचाने के लिए बेट को लॉस किया।